नमस्कार, DD News में आपका स्वागत है। मैं हूं रमा त्यागी और मेरे साथ हैं अतुल कुमार। शुरुआत करेंगे हेडलाइंस के साथ। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज सिक्किम के दौरे पर, गैंगटॉक में डेयरी कॉन्क्लेव में लेंगे भाग। बीजेपी के कोर ग्रुप की बैठक में भी होंगे शामिल। साथ ही सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति का भी करेंगे अनावरण। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन ने दी जानकारी, मेडन फार्मास्यूटिकल का कफ सिरप भारत में नहीं हुआ था सप्लाई। कंपनी ने केवल गाम्बिया को सिरप का किया था निर्यात। सैंपल जांच के लिए चंडीगढ़ भेजे गए। विश्व स्वास्थ्य संगठन से मांगी विस्तृत जानकारी। गाम्बिया में कफ सिरप से 66 बच्चों की मौत से जुड़ा है मामला। यूक्रेन और रूस के बीच जारी युद्ध से उत्पन्न हुए ऊर्जा संकट पर चर्चा करने के लिए चेक गणराज्य के प्राग में एकजुट हुए यूरोप के 44 देश। सभी देशों ने एक स्वर में यूक्रेन पर रूसी हमलों के खिलाफ विरोध किया दर्ज। दक्षिण अफ्रीका ने भारत को पहले एक दिवसीय मुकाबले में 9 रन से दी मात। इस जीत के साथ 3 मैचों की सीरीज में दक्षिण अफ्रीका ने बनाई 1-0 की बढ़त। 36वें राष्ट्रीय खेलों में खिलाड़ियों का शानदार प्रदर्शन जारी। अंक तालिका में सर्विसेज के खिलाड़ी 41 स्वर्ण पदक के साथ शीर्ष पर, वहीं हरियाणा दूसरे और महाराष्ट्र तीसरे पायदान पर काबिज। लेकिन समाचार विस्तार से। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज पूर्वोत्तर राज्य सिक्किम के दौरे पर रहेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री गैंगटॉक में डेयरी कॉन्क्लेव में भाग लेंगे। अपने दौरे के दौरान अमित शाह बीजेपी के कोर ग्रुप की बैठक में भी शामिल होंगे। अमित शाह सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति का भी अनावरण करेंगे। इसके साथ ही केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का सिक्किम के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग से भी मिलने का कार्यक्रम है। सिक्किम के दौरे के बाद गृह मंत्री अमित शाह आज दोपहर बाद असम के गुवाहाटी पहुंचेंगे। भारतीय कंपनी द्वारा गाम्बिया को निर्यात की गई बच्चों की कफ सिरप के खिलाफ विश्व स्वास्थ्य संगठन की शिकायत पर CDSCO की आरंभिक जांच में ये बात सामने आई है कि मेड फार्मास्यूटिकल लिमिटेड को इस सिरप को बनाने का लाइसेंस केवल निर्यात के लिए मिला है। कंपनी ने केवल गाम्बिया को इन सिरप का निर्यात किया है, भारत में इन सिरप को नहीं बेचा गया है। साथ ही एक स्टैंडर्ड प्रैक्टिस के तहत आयात करने वाला देश उपयोग में लाए जाने से पहले आयात किए गए प्रोडक्ट की गुणवत्ता की जांच करता है।
CDSCO ने जांच के दायरे में शामिल सभी 4 दवाओं के नमूने ले लिए हैं और उन्हें चंडीगढ़ स्थित रीजनल ड्रग टेस्टिंग लैब भेजा गया है। लैब में जांच के बाद मामले में स्पष्टता आएगी और आगे की कार्रवाई की जा सकेगी। अमेरिका भारत सामरिक स्वच्छ ऊर्जा भागीदारी USISCEP की मंत्रिस्तरीय वार्ता आज अमेरिका के वॉशिंगटन में हो रही है। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप पुरी और अमेरिका की ऊर्जा सचिव जेनिफर ग्रैनहोम इस वार्ता की सह अध्यक्षता करेंगे। इस दौरान हरदीप पुरी अमेरिका की ऊर्जा कंपनियों के मुख्य कार्यपालक अधिकारियों के साथ भी चर्चा करेंगे। USISCEP को अमेरिका भारत जलवायु और स्वच्छ ऊर्जा एजेंडा 2030 साझेदारी के तहत शुरू किया गया था। गौरतलब है कि पिछले साल अप्रैल में आयोजित जलवायु शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने इसकी घोषणा की थी। हरदीप पुरी 11 अक्टूबर तक अमेरिका के वॉशिंगटन DC और ह्यूस्टन में एक आधिकारिक और व्यावसायिक प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व कर रहे हैं। केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी अमेरिका के दौरे पर DC में वर्ल्ड बैंक के इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन के नेतृत्व के साथ एक बैठक में शामिल हुए। वर्ष 2022 के लिए साहित्य का नोबेल पुरस्कार 82 वर्षीय फ्रांसीसी लेखिका एनी एनॉक्स को दिया गया। स्वीडन की अकादमी ने फ्रांसीसी लेखिका एनी एनॉक्स को व्यवस्थाओं के प्रति अपने निजी अनुभवों को पूरे साहस के साथ अभिव्यक्त करने के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया है। एनी ने अपनी लेखनी के जरिए साहसिक क्लिनिकल एक्यूटी पर कई लेख लिखे हैं। वहीं उनकी साहित्यिक रचना का समाजशास्त्र के साथ गहरा संबंध है। यूरोप के 44 देशों के नेताओं ने बृहस्पतिवार को चेक गणराज्य के प्राग में यूरोपियन पॉलिटिकल कम्युनिटी सम्मेलन में यूक्रेन पर हमले को लेकर रूस के खिलाफ एकजुटता का संदेश दिया। इस सम्मेलन में यूरोपीय संघ के 27 सदस्य देशों के साथ साथ बल्कान और पूर्वी यूरोप के देश तथा ब्रिटेन और तुर्की शामिल हुए। यूरोपीय देशों के नेताओं ने ऊर्जा संकट समेत कई मामलों के समाधान पर चर्चा की। इन सभी देशों ने एक स्वर में यूक्रेन पर रूसी हमलों के प्रति अपना विरोध दर्ज कराया। यूरोपीय संघ के सदस्य देशों ने मॉस्को के खिलाफ प्रतिबंधों के 8वें बैच को अंतिम मंजूरी दी। और अब वक्त है डीडी प्रीमियर्स का।
नमस्कार, आप देख रहे हैं डीडी प्रीमियर्स और आपके साथ मैं हूं शहला निगार। अपने इस खास प्रोग्राम में हम बात करते हैं दूरदर्शन के विभिन्न नेटवर्क्स पर प्रसारित होने वाले शानदार धारावाहिकों की। तो आज हम बात करेंगे दूरदर्शन की खास प्रस्तुति धारावाहिक बालकृष्ण की। इस धारावाहिक में आज आपको देखने को मिलेगा कि कंस के भेजे गए सबसे खतरनाक राक्षसों में से एक वत्सासुर से हुआ है कृष्ण का सामना।
ये तो कान्हा की पुकार है। अवश्य नटखट मेरे साथ दोबारा उपकार कर रहा है।
तो अब कैसे बचा पाएंगे कृष्ण खुद को इस खतरनाक राक्षस से, या फिर कंस की चाल हो जाएगी कामयाब? जानने के लिए देखिए धारावाहिक बालकृष्ण सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे डीडी नेशनल पर। तो दूरदर्शन के विभिन्न नेटवर्क्स पर प्रसारित होने वाले शानदार धारावाहिकों का आप उठाते रहिए आनंद। हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार।
गुजरात में चल रहे 36वें राष्ट्रीय खेलों में खिलाड़ियों का शानदार प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। मंगलवार को खेले गए मुकाबले में छत्तीसगढ़ की आकर्षी कश्यप ने बैडमिंटन का महिला एकल खिताब अपने नाम किया, तो वहीं पुरुष वर्ग का खिताब साई प्रणीत के नाम रहा। तैराकी में एक बार फिर माना पटेल का शानदार प्रदर्शन देखने को मिला। अगर अंक तालिका पर नजर डालें तो सर्विसेज के खिलाड़ी 41 स्वर्ण सहित कुल 96 पदकों के साथ शीर्ष पायदान पर कायम है। वहीं दूसरे स्थान पर हरियाणा है, जिसने अब तक 29 स्वर्ण पदक अपने नाम किए हैं, जबकि महाराष्ट्र 24 स्वर्ण पदक के साथ तीसरे पायदान पर है। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खेले गए एक दिवसीय सीरीज के पहले मुकाबले में भारत को 9 रन से हार का सामना करना पड़ा है। बारिश की वजह से देरी से शुरू हुए मैच को 40-40 ओवर का कर दिया गया था। टॉस जीतकर भारतीय कप्तान शिखर धवन ने पहले गेंदबाजी का फैसला लिया। दक्षिण अफ्रीका ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 40 ओवर में 4 विकेट गंवाकर 249 रन बनाए। डेविड मिलर 63 गेंदों में 75 रन और हेनरी क्लासेन 65 गेंदों में 74 रन बनाकर नाबाद रहे। लक्ष्य का पीछा करने उतरी भारतीय टीम निर्धारित 40 ओवर में 8 विकेट गंवाकर 240 रन ही बना सकी। संजू सैमसन ने 63 गेंदों में 86 रन की पारी खेली, जबकि श्रेयस अय्यर ने 50 रन बनाए। इस मुकाबले में हेनरी क्लासेन को उनकी बेहतरीन पारी के लिए प्लेयर ऑफ the match चुना गया।
बांग्लादेश के सिलहट में खेले जा रहे महिला एशिया कप में आज भारत का सामना पाकिस्तान से होगा। भारतीय महिला टीम ने एशिया कप के इस सीजन में अब तक 3 मैच खेले हैं और तीनों ही मैच में जीत हासिल की है। इस टूर्नामेंट में हरमनप्रीत कौर की अगुवाई वाली भारतीय महिला क्रिकेट टीम का अब तक का प्रदर्शन शानदार रहा है। अब तक सभी मैचों में जीत दर्ज कर चुकी भारतीय टीम अंक तालिका में शीर्ष पर है। वहीं पाकिस्तान महिला क्रिकेट टीम ने इस टूर्नामेंट में अब तक 3 मैच खेले हैं, जिसमें से उसे 2 में जीत हासिल हुई है। ऐसे में दोनों टीमों के बीच होने वाला आज का मुकाबला बेहद रोमांचक होने की उम्मीद है। इसके साथ ही इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।